ओम गणेश, हर हर महादेव। कर्मकांड बाय आनंद पाठक में एक बार फिर से आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। और इस वर्ष एकादशी से आरंभ करके यम द्वितीया तक के जो भी पूरे दिन है, त्योहार है, अर्थात मैं अगर संक्षिप्त में कहूँ तो किस दिन दीपावली है, किस दिन धन त्रयोदशी है, किस दिन अभ्यंग स्नान है, किस दिन नया शुक्ल संवत्सर का आरंभ होने वाला है, या फिर किस दिन रमा एकादशी या गोवत्स द्वादशी है, संपूर्ण दीपावली का मुहूर्त है। मैं आज एक इसी विषय और वीडियो में आपको बताऊंगा। हो सकता है कि देश काल अनुसार पंचांग अलग होते हैं, टाइम जोन अलग होता है, तो हो सकता है कि कुछ जगह पर शायद इससे कोई अलग हो सकता है, तो वो आप अपने तरीके से देख लीजिएगा। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो सभी पंचांगों में, पंचांगों से लेकर मुहूर्त आदि ग्रंथों के अनुसार और इस वर्ष शास्त्रों के अनुसार जो मैंने पूरा एक मुहूर्त दीपावली का रेडी किया है आप सबके लिए इस विषय और वीडियो के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। विषय वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके घंटे का आइकॉन अवश्य दबाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सर्वप्रथम 9 नवंबर को रमा एकादशी के साथ ही गोवत्स द्वादशी है। अब बहुत पंचांगों में मैंने ये भी देखा है, जो कुछ कुछ लोकल पंचांग होते हैं, कि जिसके अंदर ये बताया है कि 8 नवंबर को एकादशी है, लेकिन अगर आप अधिकतर पंचांगों में देखें, शास्त्रों के अनुसार देखें, तो दशमी तिथि वृद्धि है और दशमी वृद्धि तिथि जैसे समाप्त होती है तो उसके सात नवंबर को रात्रि काल से एकादशी का आरंभ आदि बताया हुआ है। लेकिन फिर भी जैसे मैंने कहा देश काल अनुसार आप अपने हिसाब से चेक कीजिएगा। लेकिन रमा एकादशी जो है उसके साथ गोवत्स द्वादशी जो है वह 9 नवंबर गुरुवार को ही है और इसके साथ साथ उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र भी है जो यज्ञ के लिए बहुत बड़ा है। 10 नवंबर को धनत्रयोदशी है, उसी शाम को संध्या काल या रात्रि काल को यमदीपदान करना है। धन्वंतरी पूजन या धन्वंतरी जयंती भी उसी दिन है और प्रदोष काल भी उसी दिन है। तो 10 नवंबर शुक्रवार को जो है माँ लक्ष्मी की पूजा के लिए विशेष धन त्रयोदशी और लक्ष्मी में भी श्री यंत्र पूजा का महत्व है, तो वो है 10 नवंबर शुक्रवार को, और उसमें भी शुक्रवार युक्त धन त्रयोदशी अर्थात स्पेशल माँ लक्ष्मी जी का दिवस है। उसी प्रकार से 11 नवंबर को शनिवार युक्त नरक चौदसी, नरक चतुर्दशी, काली चौदशी, अर्थात आप देखें बहुत बड़ा दिन है, क्योंकि शनिवार युक्त, शनिवार के दिन हनुमंत पूजन, शनिवार के दिन महाकाली पूजन, शनिवार के दिन कमला जयंती भी है, शनिवार के दिन काली चौदशी, नरक चतुर्दशी भी है, और उस दिन संयोग व स्थिर योग भी है और सिद्ध योग भी है, और सिद्धि साधना आदि की ये जो रात्रि है इस वर्ष बहुत ही अद्भुत होने वाली है।
फिर 12 नवंबर रविवार के दिन लक्ष्मी पूजन, चौपड़ा पूजन, शारदा पूजन, कुबेर पूजन और अभ्यंग स्नान किया जाएगा। वह दिन है रविवार 12 नवंबर। 13 नवंबर को दर्श अमावस्या है, वो भी सोमवार युक्त है और उस दिन गोवर्धन पूजा आदि बताई है। तो अन्नकूट या गोवर्धन पूजा जो है वह सोमवती अमावस्या दर्श अमावस्या के दिन होगा, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि एक तिथि वृद्धि है, एक तिथि का क्षय है, लेकिन किस दिन करना है वो आप कंफ्यूज ना हो, इसलिए मैं सीधा आपको बता रहा हूं कि इसी दिन यह पर्व मनाया जाएगा। उसी प्रकार से 14 नवंबर को नए संवत्सर का आरंभ होता है, जो गुजरातियों का नया वर्ष होता है और नए संवत्सर का आरंभ होता है। और इस वर्ष जो संवत्सर आरंभ होने वाली है उस संवत्सर का नाम है राक्षस नामने संवत्सर। जो संस्कृत में जब संकल्प करते हैं ना तो उसमें संवत्सर का नाम पुकारा जाता है, बोला जाता है वह संवत्सर। और नए वर्ष का संवत्सर आदि के रूप में नए वर्ष का कार्तिक शुक्ल प्रतिपदा को अभ्यंग स्नान किया जाएगा। और फिर अंत में 15 नवंबर को बुधवार के दिन जो है वह यम द्वितीया है, यम द्वितीया है अर्थात भाई दूज है या भाई बीज जिसे कहते हैं वह है। और उस दिन जो उससे संबंधित कथा आदि है या त्योहार आदि है वो मनाया जाएगा। तो कहने का तात्पर्य है एकादशी से लेकर यम द्वितीया तक के इस वर्ष दीपावली के यही तिथि, यही त्योहार और तारीख के अनुसार इसी दिन यह पर्व मनाए जाएंगे। इसमें कोई कंफ्यूजन ना हो, मैंने सीधा इसलिए दिन बताया है। फिर भी विशेष रूप से ये इसी दिन क्यों मनाया जाएगा मैं कोशिश करूंगा डिटेल में, डिटेल में अर्थात कि तिथि का आरंभ किस समय पे होता है, तिथि का अंत किस समय पे होता है, वो मैं शायद कोशिश करूंगा शॉर्ट्स बना के अपलोड करने की। लेकिन इस वर्ष का यह जो है पूरा मुहूर्त दीपावली का यही है। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। कोई कंफ्यूजन हो इस विषय से जुड़ा तो आप प्रश्न पूछ सकते हैं, मैं अवश्य कोशिश करूंगा इसका उत्तर आपको देने की। और इसी के साथ दीपावली की अभी से मेरी ओर से आप सभी को बहुत बहुत सारी ढेरों सारी शुभकामनाएं। ओम गणेश, हर हर महादेवा।